प्रिशाद मौरिया के मुँमें बवासीर हो गई है इसे सहीर माइने में हमें अपनी संस्कृति के मताबि अपनी घर वाली का सम्मान भी करना चाहिए और आदर के साथ उसकी आरती माला फूल भी पहनाना चाहिए क्योंकि असली हगदार लक्षिमी की रूप में वही है इसके साथी आपने उसमें ट्वीट में एक यह बाद भी मैशन करी थी कि कोई भी बच्चा आज तक चार हाथ या आठ हाथ लेकर पैदा नहीं हुआ हमने केवल चार हाथ ही नहीं कहा हूँ चार हाथ आठ हाथ दस हाथ बीस हाथ हजार हाथ वाला बच्चा आध तक पुरे दुनिया में नहीं पैदा हुआ है और यदि कहीं पैदा हुआ हो तो उनको मैं चनोती देता हूँ वो से हमें बताएं हम उसे स्विकार करेंगे कलपना के आधार पर हम किसी को हजार हाथ वाला बना दें किसी को बीस हाथ वाला बना दें किसी को दस हाथ वाला बना दें किसी को चार हाथ वाला बना दें तो कल्पना कल्पना होती है, कल्पना हवा हुआ ही होती है, इसलिए मैंने तो वो बात कही है, जो ब्रिवहारिक है, सत्य पर आधारित है, बैज्यानिक भी है और सनातन भी है, तो मैं सनातन धर्म के मताबिक अपनी बात को रखा है, अगर किसी को कोई इतराद है, तो मैं ये भी कहना चाहता हूँ, ये बात मैंने लोगों से अपील किया कि अपनी अपनी घरवाली का सम्मान करना प्रारम करें, तो इसे घर की शुक्ष्मिद्धी आगे बढ़ेगी, क्योंकि सही मैने में घर की लक्ष्मी वही है, हमारी भावना किसी को दुख पहुचाने का नहीं, हमारी भावना किसी पर चोट करने की नहीं, हमारी भावना केवल अपने अपने घरों की महिलाओं को सम्मान देने की अपील की रूप में है, अपने घरवाली को पुजा, सम प्रतिस्था देने की बात की है और इसलिए जो लोग भी इसको धर्म से जोड़कर अनाव सनाव बयान बाजी कर रहे हैं उनको इसका सही अर्थ समझना चाहिए सर्थ स्वामी प्रसाद मौरिया के मुँमें बवासीर हो गई है स्वामी प्रसाद मौरिया जी को इलाज की बहुत जरूरत है मैं योगी आदित नाज जी से कहूँगा कि उनकी बोलने पर पावंदी लगाएं देश विदेश की ताजा खबर पाने के लिए हमारे चैनल वी न्यूस को सब्सक्राइब करें वह बेल आइकान दबाना न भूलें